हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका अपना दोस्त देवेंद्र सिंह। और दोस्तों आज के इस सेशन में मैं आप लोगों के साथ यूनाइटेड नेशन के कुछ sea laws हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाला हूं। ये टॉपिक एक दो दिन से न्यूज़ में चल रहा है कि यूनाइटेड नेशन के जो sea laws हैं उनको लेके काफ़ी सारे डिस्प्यूट रहते हैं। तो अभी रिसेंटली द हिंदू का आज ही आर्टिकल आया था, तो उसमें कुछ न्यूज़ वगैरह थी। तो हम यूपीएससी के लिहाज से यानी हमारी एग्ज़ाम के लिहाज से क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो सब यहाँ पर जानने की कोशिश करने वाले हैं। यानी जो sea laws बनाए गए हैं, कौन-कौन से वो sea laws हैं उनको हम एक एक करके देखेंगे और हमारे लिए क्या-क्या इसमें इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से उनको कवर करने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, आप में से जिसने भी अपना चैनल ज्वाइन नहीं किया दोस्तों, आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको जो भी नई अपडेट हो, क्लास की नोटिफिकेशन हो, वो दोस्तों आपको यहाँ पर मिलती रहे। Namaste Exam अपना चैनल का नाम है दोस्तों, और यही आपको टेलीग्राम चैनल भी मिल जाएगा जिसके थ्रू अपने आप जो भी इनकी पीडीएफ वगैरह है, प्लस में जो बाकी क्लासेज हैं जैसे कि इंटरनल सिक्योरिटी के अपने कोर्सेज हैं वो भी चल रहे हैं, उनको आप ज्वाइन है वो कर सकते हो। तो आज का ये जो हमारा सेशन है, इस सेशन में बेसिकली मैं आपसे डिस्कस करूंगा यूनाइटेड नेशन के जो लॉज हैं या जो कन्वेंशन है सी को लेके वो क्या है, क्या-क्या उसके रूल रेगुलेशन है, उन सब के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों आपके लिए मैं एक छोटा सा प्रोग्राम लेके आया हूँ। ये प्रोग्राम बेसिकली आपकी जो प्रिपरेशन है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, उसको बूस्टअप करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाले हैं। यानी ये एक व्हाट्सअप ग्रुप प्रोग्राम है, इसमें आप लोगों को मैं काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। जो भी सीरियस एस्पिरेंट हैं, जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उन सबको गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है। तो गाइडेंस के लिए मैंने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है, एक मुहिम स्टार्ट की है जिसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। ये एक छोटा सा पेड ग्रुप है, यानी इसके अंदर मैं आपको काफ़ी सारा मटेरियल भी देने वाला हूँ। अब ऐसा नहीं है कि इसमें क्वालिटी, दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि पिछले पाँच सालों से मार्केट में क्वालिटी को मैं लगातार मेंटेन कर रहा हूँ, वैसे ही आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर मिलने वाली हैं। लगभग 150 प्लस सिलेक्शंस हैं वो मेरे द्वारा यहाँ पे आप लोगों को प्रोवाइड हैं, वो करवाए गए हैं। प्लस में मैं मेंटोरशिप का जो प्रोग्राम है और टीचिंग का जो है प्रोग्राम है वो काफ़ी टाइम से कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो आप लोग ये जो नंबर दिए गए हैं नीचे, इनके द्वारा आप लोग मेरे से कांटेक्ट करके जो भी डिटेल वगैरह आपको जाननी है, कोई डाउट वगैरह है, क्यूरीज वगैरह है, तो वो आपको यहाँ से कवर अप कर सकते हो। ठीक है, अब हम देखते हैं फटाफट आगे की तरफ कि क्या-क्या यहाँ पर मैन हमारे लिए काम का है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे आर्टिकल की तरफ चलते हैं और आज का जैसा आर्टिकल है वो मैं आपको बताता हूँ। आर्टिकल है basically United Nation Convention on the Law on Seas, यानी आपने न्यूज़पेपर वगैरह में देखा होगा UNCLOS उसको नाम लिखा हुआ, United Nation Convention on Law of the Sea, यानी समुद्र को लेके यूनाइटेड नेशन ने कुछ कानून बनाए गए हैं। यूनाइटेड नेशन के द्वारा दोस्तों समुद्र या ओशियन को रेगुलेट करने के लिए कुछ कानून बनाए गए हैं, उसके लिए कन्वेंशन है, उसको हम बोलते हैं UNCLOS। तो अभी न्यूज़ क्या आई है, अभी न्यूज़ ये है कि रिसेंटली इंडिया ने ये कहा है कि भैया यूनाइटेड नेशन के जो कानून है समुद्र को लेके, यानी समुद्री जो कानून है उनको इंडिया एक्सेप्ट कर रहा है और सभी देशों को उनको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि वो सभी देशों के अंदर पीस को प्रमोट करते हैं, प्लस में बिजनेस वगैरह की एक्टिविटीज़ को भी काफ़ी सपोर्ट देते हैं। जैसा कि हम जानते हैं दोस्तों, मैक्सिमम जो ट्रेड होता है, व्यापार होता है, वो होता है सी रूट से, इसलिए समुद्री रास्ते में सिक्योरिटी और शांति होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ क्या है, ट्रेड किसी भी देश का बाधित हो सकता है। और जैसा आप सब जानते हैं कि किसी भी देश का अगर ट्रेड है वो अगर नुकसान में जाता है या लॉस में जाता है तो कॉमन सी बात है वहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या हैं, रुक जाएंगी, उससे उस देश को काफ़ी बड़ा लॉस आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अब ये आर्टिकल है, ये जो टॉपिक कहाँ का इंपॉर्टेंट आएगा दोस्तों, ये जो आर्टिकल है ये हमारे जीएस पेपर टू के अंदर अगर हम बात करें तो वहाँ पर एक टॉपिक दिया हुआ है यूपीएससी के सिलेबस में कि effect of policies and politics of countries on India's interest, कि भैया हर एक देश की जो पॉलिसी है और उनकी जो पॉलिटिक्स है उसका इंडिया के फ़ायदों पर भी इम्पेक्ट पड़ता है और वो भी हम देखेंगे कैसे क्या है, तो वहाँ पर ये आर्टिकल आपके काम आ सकता है। ठीक है, और prelims की हम बात करें तो prelims में आपको डायरेक्टली यूनाइटेड नेशन की कन्वेंशन के बारे में पूछ सकता है, प्लस में समुद्री कानून क्या है, कैसे लागू होते हैं, UNCLOS क्या है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ वगैरह क्या है, Exclusive Economic Zone क्या है, EEZ वगैरह क्या है, ये आपसे पूछा जा सकता है। और मेंस के लेकर हम बात करें तो दोस्तों South China Sea के अंदर काफ़ी सारे डिस्प्यूट आपने देखा होगा, स्पाटली आइलैंड वगैरह का, तो वो सब चीज़ें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, ध्यान रखना जो यूनाइटेड नेशन की जो कन्वेंशन या जो मीटिंग है जो समुद्री कानूनों को मान्यता देती है उसको इंडिया ने साइन किया हुआ है या इंडिया ने इसको क्या है याद रखना रेक्टिफाई कर रखा है, तो ये चीज़ मत भूल जाना कि इंडिया ने इसको साइन कर रखा है नहीं कर रखा। अब हम देखते हैं समुद्री कानूनों के बारे में करते हैं Law of the Sea, यानी समुद्र में कौन कौन से क्या कानून है। देखिए दोस्तों, यूनाइटेड नेशन ने 1982 में एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट साइन किया था। क्यों? जैसा मैंने आपको बताया कि भाई समुद्र वाले रास्ते से ट्रेड होता है तो वहाँ पर एक रूल रेगुलेशन होना चाहिए, क्योंकि रूल रेगुलेशन क्या क्या है दोस्तों, काम क्या है, इजी हो जाता है। इसीलिए वहाँ पे एक रूल बनाने के लिए, इंटरनेशनल रूल बनाने के लिए हमने एक मीटिंग की थी, एक कन्वेंशन की थी, उसको बोलते हैं UNCLOS। और उसका मेन टारगेट ही था कि समुद्र के अंदर जो रूल रेगुलेशन है जहाज़ों के आने जाने के, यूज करने के लोगों की, उनका एक प्रॉपर फ्रेमवर्क होना चाहिए। जैसे कि आप स्कूल कॉलेज में जाते हो तो प्रॉपर टाइम फ्रेमवर्क होता है ना कि आपको ड्रेस कोड पहन के आना है, इतने बजे आना है, सेम उसी तरीके से। ठीक है, इसी को हम लॉ ऑफ सीज के नाम से जानते हैं कि समुद्र के ऊपर कुछ कानून है। दोस्तों बेसिकली जो समुद्र होता है ना, हर एक आपको पता है मोस्टली देशों की बाउंड्री समुद्र की लगती है। जो देशों की जो बाउंड्री समुद्र की लगती है ना, तो हमने समुद्र या ओशियन को या सी को हमने क्या है पांच भागों में डिवाइड कर रखा है। एक होता है Internal Waters, ठीक है, एक होता है Territorial Waters सी, एक होता है वो होता है Contiguous Zone, एक होता है Exclusive Economic Zone, और पांचवा होता है उसको बोलते हैं हाई सी। तो ये क्या है एक एक करके हम जानने वाले हैं।
और इनके फायदे क्या हैं वो भी हम देखेंगे। आपसे पूछ सकता है कि क्या United Nation Convention on Law on Seas है, क्या वो एकमात्र ऐसा फ्रेमवर्क है जो कि समुद्री जो सुरक्षा है या समुद्री मैरीटाइम सिक्योरिटी इसको प्रमोट करता है? तो जी हाँ, याद रखना यही एकमात्र ऐसी इंटरनेशनल कन्वेंशन है जो कि सभी स्टेट्स के रूल वगैरह डिसाइड करती है कि कौन से देश का समुद्र में कहाँ तक अधिकार है और वो क्या क्या कर सकता है। ठीक है, क्योंकि समुद्र के अंदर जो जहाज चलते हैं, समुद्र में जो तेल वगैरह की माइनिंग, खुदाई वगैरह की जाती है, साथ में डीप सी माइनिंग वगैरह होती है, उसको लेके rule regulation United Nation Convention के द्वारा ही प्रोवाइड है वो करवाए जाते हैं। गॉट इट? तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको ध्यान रखनी है। इसके साथ ही हर एक देश को, जो उन देशों की बाउंड्री समुद्र की लगती है, वो समुद्र से कौन-कौन से रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, इन सब के बारे में भी इंफॉर्मेशन है वो इस कानून के तहत ही दी जाती है। अब देखियो हम जानेंगे कि इसकी दिक्कत कहाँ कहाँ पर है। जैसे दोस्तों थोड़ा सा हम कुछ चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे कि जो South China Sea है ना, वहाँ पर बड़ा डिस्प्यूट रहता है देशों की बाउंड्री को लेके। कैसे रहता है, एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे दोस्तों ये समझिए, ये मान लो एक देश है, ठीक है, ये एक देश है, ये एक देश है, मान लो ये तीन देश हैं। अब देखना, मैंने ये कहा कि भैया इस देश की बाउंड्री है वो मान लो आपको पता है समुद्र में यहाँ तक है, ठीक है, ये इमेजिन किया कि इस देश की बाउंड्री समुद्र में यहाँ तक है, लेकिन हमें एक साइड पता चला कि ये जो दूसरा देश है ना, इसका यहाँ पर एक आइलैंड है, तो इसलिए इसकी बाउंड्री कुछ यहाँ पर ऐसे ऐसे आ गई। और ये देश है जो इधर तीसरा देश है, पता चला कि इसका एक आइलैंड है वो यहाँ पर है, तो ये कहेगा भैया मेरी बाउंड्री तो यहाँ तक होनी चाहिए, बताओ कहेगा ना। तो दोस्तों देखा जाए तो इस एरिया को लेकर डिस्प्यूट हो गया ना, ये कहेगा देश की ये एरिया मेरा है, ये कहेगा कि ये मेरा है, और ये कहेगा ये मेरा है, यानी इस बीच वाले एरिया को लेकर डिस्प्यूट हो गया ना। यानी आप बोल सकते हो अगर समुद्र में देशों की बाउंड्री पास पास होगी ना, तो उनके अंदर कुछ एरिया को लेकर डिस्प्यूट हो जाएगा कि इस एरिया के अंदर मेरा कब्जा रहेगा नहीं रहेगा वगैरह वगैरह। और इसीलिए दोस्तों South China Sea के अंदर डिस्प्यूट रहता है, क्योंकि जो चाइना के साउथ में जो सी है ना, जिसे हम South China Sea बोलते हैं, वहाँ पर यही इश्यू है। वहाँ पर क्या है, छोटे छोटे देश हैं और उनकी टेरिटरी क्या है आपस में टच होती है, और उसकी वजह से कहीं विवाद रहता है कि यार यहाँ पर मेरा कब्जा रहेगा, यहाँ पर मेरा रहेगा, और वो काफ़ी सुर्खियों में रहता है। अगर हम थोड़ा सा बहुत ही बेसिक से बात करें तो दोस्तों कुछ रूल रेगुलेशन डिसाइड किए गए हैं, उनकी हम बात करने वाले हैं मोटे तौर पर। ये समझना कि maritime जोन यानी समुद्र के अंदर हमने पानी को क्या है कुछ पार्टों में डिवाइड कर रखा है, क्योंकि भाई समुद्र क्या है काफ़ी बड़ा है। अब समुद्र काफ़ी बड़ा है तो पार्टों में तो डिवाइड करना पड़ेगा ना, तो वो हम जानेंगे। जैसे यहाँ से समझिए, मान लो ये एक देश की बाउंड्री है, ठीक है, इमेजिन करना इधर एक देश है, तो भैया देश की बाउंड्री के पास में आपको पता है कोई गल्फ भी होती है, कोई बे भी होती है, कोई नदी का डेल्टा वगैरह भी होता है, तो उस वाले एरिया को अपन बोलते हैं Internal Waters, यानी नदी वगैरह होगी इस टाइप की जो अपन बोलते हैं Internal Waters, ठीक है। तो वहाँ पर Internal Waters के साथ जो हम बाउंड्री तैयार करते हैं, देश की एक मोटी मोटी डायग्राम बनाते हैं, जैसे ये हमारा एक प्यारा देश हम बनाते हैं भारत देश, ये रो हमारा एक देश बना दिया हमने भारत देश, ठीक है। तो हमारे देश की जो हमने ये बाउंड्री खींची, यहाँ पर मैं जो बाउंड्री ड्रॉ कर रहा हूँ, ये क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारी बेस लाइन, समझ सकते हो। यानी ये क्या है, हमने एक लाइन को यूज कर लिया, इसके लिए वर्ड यूज करते हैं बेस लाइन। इसके बाद में आगे क्या है दोस्तों, ये जो बेस लाइन है, ठीक है, इस बेस लाइन से थोड़ा सा हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो 12 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया है, 12 नॉटिकल माइल तक का एरिया है, इसको अपन बोलते हैं Territorial Sea. मैंने क्या कहा, बेस लाइन से आगे 12 नॉटिकल माइल्स तक के एरिया को बोलते हैं Territorial Sea, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और ये जो Territorial Sea है, इसके आगे यहाँ से और यहाँ तक का वापस ये 12 नॉटिकल माइल्स का जो एरिया हो गया, इसको बोलते हैं Contiguous Zone. और इस Contiguous Zone से आगे का जो एरिया होता है इसको बोलते हैं Exclusive Economic Zone. यानी आप बोल सकते हो कि बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक का सारा जो एरिया होता है इसको अपन Exclusive Economic Zone के नाम से जानते हैं। और फिर एक आता है हाई सी। हाई सी का मतलब ये है कि भैया 200 नॉटिकल माइल से आगे का जो एरिया होगा इसको अपन हाई सी या गहरे समुद्र के तौर पे जानते हैं। अब यहाँ पर हर एक देश के अलग अलग कानून होते हैं, वो हम जानेंगे कैसे क्या होते हैं, थोड़ा मैं आपको समझाने वाला हूँ इंडिया के पर्सपेक्टिव से, ताकि इजी रहेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं इंडिया के नज़र से, तो सबसे पहले थोड़ा सा इंडिया का डायग्राम बना लेते हैं ताकि आपके लिए ईजी रहे। जैसे दोस्तों ये समझिए, ये मान लो हमारा इंडिया का मैप है, मैं समझा रहा हूँ आपको, ये हो गया हमारा इंडिया जैसा, ठीक है भाई, ये हमारा प्यारा भारत है। अब मैं आपको क्या कह रहा हूँ, जो हमारे भारत की जो हमने ये बाउंड्री बना दी कि भैया ये बाउंड्री यहाँ पर है समुद्र वाले एरिया में, इसको तो अपन बोल देंगे बेस लाइन, ठीक है। ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ये क्या होगी आपकी बेस लाइन। बेस लाइन के अंतर्गत क्या आएगा, आपका Internal Waters आ जाएगा। ये भारत के अंदर जो भी नदी वगैरह है, जो भी कैनाल वगैरह है, जो भी खाड़ी वगैरह बनी हुई है, ये सारी बेस लाइन के अंदर आती हैं। और इसे अंदर जो भी पानी है भारत की, इस बेस लाइन के अंदर जो भी पानी होगा इसको अपन Internal Waters के नाम जानते हैं। याद रखना, कई बार पूछ सकता है कि Internal Waters क्या होता है, तो Internal Waters क्या हो गया, बेस लाइन के अंदर वाला। फिर आगे बता रहा हूँ, आगे मैंने आपको बताया कि भाई जो ये आपकी बेस लाइन है, इससे आगे का जो 12 नॉटिकल माइल का एरिया है, ये जो ड्रॉ कर रहा हूँ मोटा मोटा 12 नॉटिकल माइल। दोस्तों जैसे हम डिस्टेंस को किलोमीटर में मेजर करते हैं, वैसे ही समुद्र में डिस्टेंस को मेजर करने के लिए अपन नॉटिकल माइल्स का वर्ड यूज़ करते हैं। तो ये जो मैंने कहा कि 12 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया होगा, यानी इस तरीके से ये जो दूरी है ये 12 नॉटिकल माइल की समझा रहा हूँ कि यहाँ से यहाँ तक की ये जो 12 नॉटिकल माइल तक का एरिया है, ये आपका एक एरिया यहाँ पर हो गया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको समझना है कि 12 नॉटिकल माइल तक का एरिया जो कि मैं आपको भी बता रहा था, इसको क्या बोलते हैं अपन, Territorial Sea. यानी हमारी बेस लाइन से बारह नोटिकल माइल तक का जो हिस्सा है, जैसे थोड़ा इसको ड्रॉ कर दूं मैं यहाँ पर, ये रहा, तो इसको आप किस नाम से जानोगे, इसको आप नाम जानोगे Territorial Sea. और इसके बाद में आगे अगर हम बात करें तो Territorial Sea के आगे का जो वापस से बारह नोटिकल माइल तक का ये हिस्सा है, इसको आप बोल दोगे किस नाम से जानोगे बताओ, Contiguous Zone से। तो ये हो जाएगा आपका Contiguous Zone, ठीक है। और Contiguous Zone से आगे का जो एरिया है इसके लिए अपन वर्ड यूज करते हैं वो होता है Exclusive Economic Zone, EEZ। अब EEZ कहाँ से मेजर करते हैं, ध्यान से सुनना दोस्तों। मैंने क्या कहा, ये जो आपकी बेस लाइन थी इससे सीधा का सीधा हम बात करें तो 200 नॉटिकल माइल तक का जो हिस्सा है ना, इसको बोलते हैं Exclusive Economic Zone, ठीक है। ये होगा Exclusive Economic Zone, चलो भैया हो गया। और Exclusive Economic Zone के आगे का जो हिस्सा हो गया, ये जो हिस्सा हो गया, इसको दोस्तों डी, इसको बोलते हैं आपका हाई सी, गहरा समुद्र वर्ड यूज करते हैं कई बार इसके लिए, हाई सी, यानी ये हो गया गहरा समुद्र, इसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि कौन सा एरिया कैसे कैसे डिवाइड किया गया। जैसा देखो मैंने आपको बताया, सेम वही चीज़ यहाँ पर दी गई है। एक बार फटाफट रिपीट कर देता हूँ। अब भारत के या कोई भी देश के अंदर जो पानी है इसके लिए अपन Internal Water यूज करेंगे, और Internal Water के आगे का जो एरिया है इसके लिए अपन वर्ड यूज करते हैं Territorial Sea. Territorial Sea के आगे होता है Contiguous Zone, Contiguous Zone के आगे होता है Exclusive Economic Zone, और इसके बाद में आगे होता है हाई सी, उसको बोलते हैं गहरे समुद्र, ठीक है। यहाँ तक क्लियर होगा। अब दोस्तों ये Territorial Sea है, इसके अंदर कुछ अलग कानून होते हैं, Contiguous Zone के अंदर कुछ अलग कानून होते हैं, और Exclusive Economic Zone में कुछ अलग कानून होते हैं, और हाई सी के अंदर एक देश के अलग कानून होते हैं। तो वो मैं आपको फटाफट बता देता हूँ कि कैसे क्या है। बेस लाइन क्लियर हो गया। इसके बाद में Internal Water, Internal Water से मैंने कहा कि देश के अंदर वाले पानी की वर्ड यूज करते हैं, यानी जो बेस लाइन के अंदर वाला जो पानी है देश की बाउंड्री की तरफ, इसके लिए अपन वर्ड यूज करते हैं, जो कि पूरा का पूरा क्या है उसी देश का होता है। यानी आप बोल सकते हो कि फुली सॉवरेन, फुली सॉवरेनिटी का मतलब जिस देश का पानी है उसी का रहेगा, इस पर किसी दूसरे देश का कोई अधिकार नहीं हो सकता, क्योंकि इसके अंदर क्या है आपकी जो बेज होती हैं वो होती हैं, पोर्ट होते हैं, इनलेट्स होते हैं, नदियां होती हैं, ये सारे के सारे क्या हैं Internal Water में आती हैं। याद रखना Internal Water पे दूसरे देश का कोई अधिकार नहीं होता, पॉइंट जीरो वन परसेंट भी नहीं होता, वो सारा का सारा क्या है उसी देश का अधिकार होता है। फिर एक होता है Territorial Sea. Territorial Sea मैंने क्या कहा था कि जो आपकी बेस लाइन है उससे बारह नॉटिकल माइल्स तक के एरिया को अपन बोलते हैं टेरिटोरियल जोन। दोस्तों टेरिटोरियल जोन में आपको ये चीज़ याद रखनी है कि वहाँ पे उसी देश का अधिकार होता है जिसका वो हिस्सा है। जैसे इंडिया का टेरिटोरियल जोन मतलब भारत की ओशियन बाउंड्री बारह नॉटिकल माइल तक का जो हिस्सा है वो इंडिया का अधिकार रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वहाँ पे भारत के कानून रहेंगे, कोई दूसरा देश का कोई कानून नहीं रहेगा।
वहाँ पे पानी के अंदर भारत के कानून प्लस में उस एरिया की हवा है उसके अंदर भी भारत का अधिकार रहेगा, यानी एयर स्पेस भी इंडिया का रहेगा, वहाँ की मिट्टी भी इंडिया की है, वहाँ पे समुद्र का पेंदा भी इंडिया का है, तल भी, प्लस में वो समुद्र भी इंडिया है, यानी बारह नॉटिकल माइल तक का सारा का सारा हिस्सा इंडिया का माना जाता है। वहाँ पे किसी देश का अधिकार नहीं होता। अगर किसी देश को वो यूज करना होगा तो उस देश को परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखनी है। Is it clear? फिर हम आगे चलते हैं, वो आता है आपका Contiguous Zone. Contiguous Zone का मतलब ये होता है दोस्तों कि जो आपका Territorial Zone था या Territorial Sea था उसके आगे के बारह नॉटिकल माइल हिस्से, ये आप ऐसे भी बोल सकते हो कि बेस लाइन से आगे का जो चौबीस नॉटिकल माइल का हिस्सा है वो आपका Contiguous Zone होता है। और दोस्तों खास चीज़ यहाँ पे याद रखनी है, यहाँ पे बेसिकली उस देश के राइट तो होती होते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ क्या है फ्रीडम होती है, यानी दूसरा देश है ना वो यहाँ पर जहाज़ वगैरह लेके जाएगा ना तो उसको ड्यूटी पे करनी पड़ेगी। दूसरा देश जैसे मान लो कि इंडिया का Contiguous Zone है तो उसके अंदर दूसरे देश का जहाज जाएगा ना तो उसको क्या ड्यूटी पे करनी पड़ेगी, उसको कुछ रूल रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे जो कि इंडिया कहेगा वैसे वैसे, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। प्लस में खास चीज़ क्या है, Contiguous Zone का जो एयर स्पेस होता है ना वो दोस्तों उस देश का नहीं होता, ये ध्यान रखना। यानी एयर स्पेस है वो सभी देशों का होता है, वहाँ पे उस देश का अधिकार नहीं होता। तो ये स्पेशल चीज़ होती है कि Contiguous Zone में एयर स्पेस है वो उस देश का नहीं बाकी देशों का भी होता है, यानी बाकी आप बोल सकते हो अदर वर्ल्ड का भी अधिकार होता है। फिर एक होता होता है Exclusive Economic Zone. दोस्तों Exclusive Economic Zone का क्या मतलब है कि भैया जो आपका यहाँ पे Contiguous Zone के आगे का जो हिस्सा है उस हिस्से के अंदर उस देश के लिमिटेड राइट होते हैं, सारे तो नहीं होते लेकिन कुछ कुछ राइट्स होते हैं। जैसे वो वहाँ पर अपनी नेवी को रख सकता है, वहाँ पे नेवी उसकी सुरक्षा करती है, प्लस में वहाँ पे रिसोर्स को कंजर्व कर सकता है, प्लस में वहाँ पे समुद्र के अंदर रिसर्च कर सकता है, वहाँ की मिट्टी की रिसर्च कर सकता है, वाटर के रिसोर्सेज का यूज कर सकता है, एनर्जी प्रोड्यूस कर सकता है, ऑयल को यूज कर सकता है, इस तरीके की। हाँ, वहाँ पर दूसरे देश के जहाज़ वगैरह होते हैं ना, उन पर बहुत कम रूल रेगुलेशन होते हैं, यानी वो जहाज़ वगैरह को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर सकता वो देश, इस तरीके से कुछ रूल होते हैं, ठीक है। और बाद में होता है हाई सी। हाई सी का मतलब क्या होगा, गहरा समुद्र, यानी देश की बाउंड्री से दो सौ नॉटिकल माइल आगे का, जैसे ये हमारा इंडिया हो गया, ठीक है, तो इंडिया की बाउंड्री से दो सौ नॉटिकल माइल के आगे का जो भी ये समुद्र होगा ना इधर चारों तरफ, इसको अपन बोलेंगे हाई सी। यहाँ पर दोस्तों याद रखना किसी देश के रूल नहीं होती, यहाँ पे यूनिवर्सल रूल होते हैं, यानी ये जो हाई सी वाला हिस्सा होता है ना ये यूनिवर्सल हिस्सा होता है, ये सभी देशों का अधिकार होता है। यहाँ पे इस सी पर या इस समुद्र पर सभी देशों का अधिकार होता है, किसी एक देश का अधिकार नहीं होता। ये आपको ध्यान रखना है। आप ये सभी देश के यहाँ खुले में रिसर्च कर सकते हैं और इंटरनेशनल जो लॉज बनाए गए हैं जो कि यूनाइटेड नेशन की कन्वेंशन के द्वारा बनाए गए कानून हैं उनको फॉलो करते हैं।
अगर हम बात करें तो दोस्तों हमारी जो अर्थ की इंपॉर्टेंट स्पीसीज हम बात करें वो आपको इसी से मिलेंगी, यानी हाई सी के अंदर हमारे पूरे विश्व की मैक्सिमम स्पीसीज आपको वहाँ पर मिलती हैं। प्लस में दोस्तों वहाँ पर प्रोटेक्शन काफ़ी कम है, लिमिटेड एरिया में सुरक्षा करी गई है अभी तक। और वर्ल्ड का मोस्टली जो समुद्र है, यानी अभी तक हमारी जितने भी ओशियन है, समुद्र है, उसका टू थर्ड हिस्सा अभी भी हाई सी के हिस्से में आता है, यानी वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये एक आर्टिकल था जो मैंने थोड़ा समझाने की कोशिश करी, prelims और मेंस दोनों के लिहाज से आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो अभी की डिस्कशन में दोस्तों इतना ही है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।